Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं अपने इस वीडियो में बेसन के कुल आठ तरह के face pack लेके आई हूँ और इसे बड़े ही आसानी से घर में बनाया जा सकता है। घर में बने हुए face pack हमेशा अच्छे होते हैं क्योंकि इससे किसी भी तरह का नुकसान, आपकी स्किन को किसी भी तरह का नुकसान नहीं होता, कोई भी तरह का रिएक्शन नहीं होता है। और हाँ फ्रेंड्स, आप मेरे साथ एंड तक बने रहिए क्योंकि इन आठ तरह के face pack में कौन से face pack blackheads के लिए है, glowing skin के लिए है, dry skin के लिए है, oily skin के लिए है, ये सब जानेंगे। तो इसके लिए ज़रूरी है एंड तक बने रहें। और हाँ, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन को क्लिक कर दें सो that आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो को नोटिफिकेशन मिल जाए। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। face pack जो कि एक्नी और दाग धब्बे दूर करने के लिए है, इसके लिए आपको चाहिए बेसन और एलोवेरा जेल। सबसे पहले एक बॉल में एलोवेरा जेल लें और बेसन लें। हाँ, बेसन से डबल अमाउंट में एलोवेरा जेल लेना है। अगर आप बेसन दो चम्मच ले रहे हैं तो चार चम्मच एलोवेरा जेल लें और एक चम्मच इसमें गुलाब जल ऐड करें। अब तीनों को मिलाकर एलोवेरा जेल, बेसन और गुलाब जल, इन तीनों को मिलाकर एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लें। अब इस पेस्ट को अपने चेहरे और गर्दन पर लगाएं। 10 से 15 मिनट तक यूं ही लगा रहने दें। 15 मिनट बाद पानी से फेस धो लें। इस face pack को आप हफ्ते में एक से दो बार इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस face pack की खासियत ये है कि आप इस face pack को किसी बॉटल या कंटेनर में स्टोर करके भी रख सकते हैं। और डेली सुबह आप इसे अपने चेहरे की सफाई करें, पाँच मिनट तक मसाज करें, देन फेस को धो लें। इससे आपकी स्किन पे ग्लो आएगा। एलोवेरा और बेसन दोनों ही स्किन के लिए काफ़ी अच्छा माना जाता है। इसमें इससे एलोवेरा से स्किन की सफाई होती है, रंगत सुधारने में मदद आती है और स्किन में ग्लोइंग बनाने में भी मदद मिलती है। नेक्स्ट face pack जो कि बेसन का है वो blackheads के लिए है। ऐसे तो blackheads को अगर निकाला जाए तो काफ़ी दर्द होता है, लेकिन इसे अगर face pack के थ्रू अगर निकाला जाए तो इजीली ये निकल जाते हैं। इसके लिए आपको चाहिए बेसन और पपीता। आइए जानते हैं blackheads के लिए face pack बेसन की मदद से कैसे बनाएं। आपको पपीता लेना ही है और बेसन लेनी है और गुलाब जल।
पहले तो पपीते को पेस्ट बना लें, देन इसमें बेसन ऐड करें और गुलाब जल मिलाएं। अब इन तीनों को मिलाकर एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लें। अगर पपीता ज़्यादा पका हुआ है तो वो हाथ से ही मैश हो जाएगा। देन इस पेस्ट को 10 से 15 मिनट के लिए फेस में लगाएं। 10 से 15 मिनट के बाद ठंडे पानी से फेस को धो लें। इसे blackheads इजीली आसानी से चले जाएंगे। नेक्स्ट face pack जो कि बेसन की हेल्प से मैं बना रही हूँ वो है pigmentation के लिए। अगर चेहरे पे दाग धब्बे हैं या pigmentation है तो इस face pack से चले जाएंगे। इसे बनाना भी बिल्कुल आसान है। इसे ब-, बनाने के लिए चाहिए बेसन, नींबू, दही और एक चुटकी हल्दी। मैंने यहाँ पे कस्तूरी हल्दी का यूज़ किया है, पर आप चाहें तो डेली जो दाल में सब्जी में खाने बनाने में यूज़ करती हैं वो हल्दी भी यूज़ किया जा सकता है। तो बेसन, नींबू का रस, दही और हल्दी, इन सभी को मिलाकर एक स्मूथ पेस्ट तैयार करें। अब इस पेस्ट को 15 से 20 मिनट के लिए अपने चेहरे और गर्दन पर लगाकर सूखने के लिए छोड़ दें। 15 से 20 मिनट बाद जब ये सूख जाए तो ठंडे पानी से फेस को धो लें। इस face pack को अगर आप हफ्ते में 2 बार यूज़ करते हो तो आपको pigmentation से जल्द राहत मिलेगा। बेसन का जो नेक्स्ट face pack है वो open pores के लिए है। इस face pack को बनाने के लिए आपको अंडे का वाइट पार्ट चाहिए होता है। इससे झुर्रियाँ भी दूर होती है और ये ऐसा मास्क है जो स्किन को जवां बनाता है। आइए जानते हैं इसको कैसे बनाते हैं। याद रहे कि इसमें अंडे का सिर्फ वाइट पार्ट ही लेना है और बेसन लेना है, शहद लेना है। अब इन सभी को मिलाकर अंडे का वाइट पार्ट, सब बेसन और शहद, इन तीनों को मिलाकर एक स्मूथ पेस्ट तैयार करें। देन इसे 10 से 15 मिनट के लिए फेस पे लगा के छोड़ दें। 10 से 15 मिनट बाद फेस को ठंडे पानी से धो लें। बेसन के हेल्प से dry skin के लिए face pack कैसे तैयार करें, आइए जानते हैं। केले में बहुत अधिक मात्रा में फैट्स होते हैं जो स्किन को गहराई से मॉइस्चराइज करते हैं और अगर बेसन में केले को मिलाया जाए तो एक परफेक्ट face pack बनाया जा सकता है। इसके लिए आपको पके हुए केले चाहिए और बेसन चाहिए एंड गुलाब जल चाहिए। लेकिन अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप गुलाब जल की जगह पे दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब गुलाब जल, पके हुए केले और बेसन, इन सभी को मिलाकर एक स्मूथ पेस्ट तैयार करें। अब इस पेस्ट को 15 से 20 मिनट के लिए अपने फेस पे, गर्दन पे लगा दें।
पंद्रह से बीस मिनट बाद ठंडे पानी से फेस को धो लें। आपको dry skin से राहत मिलेगी। बेसन की हेल्प से anti aging face pack कैसे बनाएं, आइए जान लेते हैं। टमाटर में anti aging प्रॉपर्टीज़ होती है, तो बेसन और टमाटर के हेल्प से anti aging face pack easily बनाया जा सकता है। इसे बनाने के लिए आपको चाहिए दो चम्मच बेसन और बस एक पका हुआ टमाटर। टमाटर को पीस कर पहले एक पेस्ट तैयार कर लें। अब इस पेस्ट में बेसन ऐड करें। आपका face pack तैयार है। इस face pack को गर्दन और फेस पे लगाएं। 10 से 15 मिनट तक यूं ही लगा रहने दें। 10 से 15 मिनट बाद फेस को ठंडे पानी से धो लें। आप, अगर आपको अच्छे रिजल्ट चाहिए, जल्दी रिजल्ट चाहिए तो इस face pack को हफ्ते में दो बार ज़रूर उपयोग करें। Next face pack oily skin के लिए। इसे बनाने के लिए आपको चाहिए बेसन और मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी जो होती है वो स्किन के, जो स्किन में या फेस पे जो एक्स्ट्रा ऑयल होते हैं उसको एब्जॉर्ब करती है और इस डेड सेल्स को बाहर निकालती है और ये स्किन को ठंडक भी पहुंचाती है। बेसन और मुल्तानी मिट्टी face pack, यही नहीं, बेसन और मुल्तानी मिट्टी face pack से ब्लड सर्कुलेशन में भी सुधार आते हैं। आइए जानते हैं इसे बनते कैसे है ये। इसके लिए आपको चाहिए मुल्तानी मिट्टी अराउंड दो चम्मच, बेसन एक चम्मच और गुलाब जल। अब इन तीनों को, मुल्तानी मिट्टी, बेसन और गुलाब जल, इन तीनों को मिलाकर एक स्मूथ पेस्ट तैयार करें। इस पेस्ट को 15 से 20 मिनट के लिए अपने फेस पे, गर्दन पे लगा दें। जब ये सूख जाए अराउंड 15 से 20 मिनट बाद ठंडे पानी से फेस को धो लें। इस face pack को आप हफ्ते में दो बार ज़रूर यूज़ करें। एक्नी और pimples के लिए बेसन की मदद से face pack किस तरह बनाएं, आइए जानते हैं। इसके लिए आपको चाहिए बेसन, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा गुलाब जल। अब इन तीनों को, बेसन, हल्दी पाउडर और गुलाब जल, इन तीनों को मिलाकर एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लें। अब इस पेस्ट को 15 से 20 मिनट के लिए अपने फेस पे लगा दें। 15 से 20 मिनट के बाद फेस को ठंडे पानी से धो लें। इस face pack को भी आप हफ्ते में दो से तीन बार लगा सकते हो। इस face pack से एक्नी तो ठीक होंगे ही, इसके निशान भी चले जाएंगे।
ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे कुछ नए टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।